हलो गाईज आप सभी का स्वागत है हमारे ओनलान वेपरेटर चैनल पे मैं हूँ संज है जो हम कोर्स कंटिनू करें वह है लावल 8 फ्रेम अक्टोरियल आद इस आप नमर 60 इस वीडियो सेशन में गाईज हम डिसकस करने वाले हैं अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है फटाफर चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाले वीडियो की लिटिस्ट अपडेट आपको मिलती रहे लावल अप्लिकेशन में हमारे पास काफी सारे हल्पर फंक्शन अवेलेबल हैं जो की यूरल के साथ काम करते हैं यहाँ पर हम कुछ ऐसे फंक्शन के बारे में डिसकस करेंगे जो फंक्शन को यूज करके हम यूरल जेनरेट कर सकते हैं तो अगर मैं जाओ नेक्स स्टप पर इसे फिरिए SupportFr Egyptianisies अवॉरारी फंक्शन औरlles लेट' हॉर्पर फंक्शन छक्रम है छवतर हैं इन फन्षद को यूज करके हम अपने क यूर्फ नीज को फुल यूर्फ ये कहकर तो किसी भी यूर्फ कर सकते हैं तो कैसे यूस करते हैं, उसके लिए मैं जाओंगा अपने एडिटर पे, यह रहा हमारा web.php, जहां लास्ट वीडियो सेशन में हमने कुछ routes create किये थे हैं, like this is for the data, and this is for user-data, लास्ट वीडियो सेशन में जो हमने concept discuss किया था, that is concept of route model binding, so, अगर मैं सबसे पहले, अगर हम URL for helper function को use करना चाहते हैं, so, what is the syntax to use, so, सबसे पहले मैं जाओंगा एडिटर पे, हम फिलाल अभी अपने इस route में हैं, या, या अगर मैं कोई एक और route create कर लो, like route get, यहाँ पर करों, like sample close of function echo within s3 tag within s3 tag, this is sample route, अगर मैं सेफ करनू, browser पे जाओं, forward slash sample, this is sample route, so, URL helper function को use करके हम अपने current URL को get कर सकते हैं, so, मैं उसके लिए जाओंगा एडिटर पे, so, echo URL helper function और मैं use करूंगा current method, अगर मैं save कर दूं, reload करूं, so, यह रहा हमारा current URL, इसी तरीके से हमारे पास अपने URL helper function के पास एक और method है, that is, full method, by the help of full method, we can get the full URL, यहाँ पर भी हमारे पास, जो भी full URL होंगे, वो full URL हमारे full method के थूर, retrieve हो जाएंगे, for example, अगर मैं कहूं, अपने इस route में हमारे पास कुछ query string है, let's say, name equals to this value, or email equal to this value, और हमने जो अभी help of function के method को use किया है, that is, current, so, current क्या करता है, हमारे current URL को, means fetch करता है, and we have the current route as local host, 8000 port, and sample, अगर मैं अटर प्रेस करूं, हम देख सकते हैं, हमारे पास current route return हुई है, instead, हमारे पास ये कोई भी query string value यहां पर URL के साथ नहीं आई है, so, if we want to get this full URL, अगर हमें full URL value को access करना हो, so, instead कि हम current use करें, हम use करेंगे echo, URL help of function, और इस URL help of function के थूँ हम call करेंगे अपने full method को, अगर मैं save कर दूँ, reload करूँ, so, आप देख सकते हूँ, हमारे पास URL के साथ query string value email, और जो name value हमने पास किया था, वो value अब हमारे URL के साथ attached value है, so, what is the difference between the current method and full method, जो current method है, वो हमारे current route को return करता है, and the full method returns the complete URL, इसी तरीके से हम अपने इस URL help of function को एक और तरीके से use कर सकते हैं, suppose कि हमें user-data और जो user parameter है, जो हम इस route में पास कर रहे हैं, अगर इसके URL को generate करना हो, so, हम कैसे generate करेंगे, simply, इस URL help of function के अंदर, हम पास करेंगे अपने route, और उसमें पास करेंगे id, so, अगर मैं इसे जाएफ करूं, जाओं जाओं, इसमें रिमूब करूंगा, प्रेस एंटर, so, यहां पर आप देख सकते हो, हमने जो value पास किया है, यहां पर मैं पेस्ट करूं, so, इस URL के अकॉर्डिंग, इसका यह output है, जो कि हमने लास्ट वीडियो सेशन में डिसकस किया था, so, यह हैं गाईज, हमारे पास कुछ URL help of functions के uses, so, आइदर हम इस URL help of function को use कर सकते हैं, या URL functions को use करने के लिए, हमारे पास एक URL फसाद भी available है, so, अगर मैं फसाद के थ्रूँ help करना चाहूं, so, use URL और यह URL हमारा एक फसाद है, इस URL फसाद के थ्रूँ हम कुछ methods को call करेंगे, so, अगर मैं इसे comment कर दूँ, e-go URL फसाद, और मैं call करूंगा, अगर मैं call करूंग, current, यह रहा हमारा current method, method, अगर मैं इसे reload करूंगा, so, यह रहा हमारा current URL, साथ ही साथ, अगर मैं कोई string value पास करूं, so, उसके लिए हम use करेंगे, full method, so, मैं save करूंगा, reload करूंगा, यह रहा हमारा complete URL, so, यह हैं guys, कुछ use, जो कि URL help of function, साथ ही साथ, URL फसाद के हैं, next, जो हम discuss करने वाले हैं, ताथ है, route help of function, यह भी वही काम करती है, यह किसी value को अपने अंदर ले करके, एक URL generate करती है, so, हम इसे कैसे use करते हैं, simply, मैं जाओंगा, एडिटर पे, अगर मैं इनको remove कर दूँ, so, e को, अगर हमें इस URL को generate करना हो, so, e को route, और इस route के अंदर जो value हमें pass करना है, keep in mind, this is the named route value, so, यहाँ पर जो हमने route create किया है, आप देख सकते हो, यह हमारा route configuration है, साथ ही साथ हमने एक name value pass किया है, और इसी named route value को हम यहाँ पर use करेंगे, अगर हम इसे use करते हैं, इसी value को अगर मैं copy करके अगर यहाँ, मैं इसे paste कर दूँ, save कर दूँ, अगर मैं reload करूँगा, so, हमारे पास कुछ errors है, that is, route user data not found, क्योंकि इस नाम का named route नहीं है, so, अगर मैं इसे copy करूँ, यहाँ पर जाओंगा, paste करूँगा, save करूँ, ब्राउजर पर जाओं, reload करूँ, हमारे पास दुबारा से error है, and this time for missing parameter, क्योंकि हमारे पास जो URL है, जिससे generate करने की कोशिस हम कर रहे हैं, उस URL में हमें, user parameter pass करना है, so, how can we pass, simply go here, हमें एरे create करेंगे, look at this intelligence, हमें parameter value pass करना है, error format में, so, user as a key, and 5 as a value, मैं से save करूँगा, अगर मैं reload करूँ, now this time, we have a route, so, इस route helper function को, हम कहां यूज करते हैं, basically, route function को, means route helper function को, हम अपने, bleed layout templates में, यूज करते हैं, जहांपर हम, anchor tag create करते हैं, वहांपर हम, ये named route create करते हैं, means named route को, use करते हैं, साथ ही साथ, अगर ओ नेम्ड route, कुछ parameters, accept करता है, then we need to pass, parameters value, in format of an array, so, ये है guys, route helper function, और इसी तरीके से, अगर मैं बात करूँ, action, so, यहां से, मैं से remove करूँगा, keep in mind, ये जो action helper function है, ये वही काम करती है, url generate करने के लिए, और इसे भी हम अपने, layout files में, use कर सकते हैं, या, हम अपने, form opening tab में भी, use कर सकते हैं, जहांपर हम, action attribute, define करते हैं, अगर मैं जहूँ एटीटर पे, simply, अगर मैं कहूँ action, but, इस ul helper function को, use करने के पहले, हमारे पास कुछ syntax है, जैसे कि, अगर हमें action use करना हो, simply, यहां पर हम, इस value को pass नहीं कर सकते हैं, या, named route value को, हम pass नहीं कर सकते हैं, so, instead, हम क्या कर सकते हैं, इसे syntax को pass करेंगा, that is, site controller, class, and get data method, अगर मैं इसे copy करूँ, paste करूँ, save करूँगा, reload करूँगा, so, यहां पर हमारे पास, again, error है, that is, missing parameter, क्योंकि, इस route को create करने के लिए, हमें, user parameter value, pass करना है, so, मैं कॉमा दूँगा, look at entire sense, हमें array में, parameters पास करने है, so, create an array, user, value 5, अगर मैं save करूँ, reload करूँ, and this is our URL, so, इसे तरीके से, अगर मैं कोई और route करूँ, let's say, route, get, यहां पर कहूँ, something run, function, यहां अगर मैं site controller को use करूँगा, create an array, site controller, it's a class, और अगर मैं create करूँ, let's say, get call, यह एक method है, अगर इस route को हम create करना चाहते हैं, using action, so, मैं इसे, comment करूँगा, echo, action URL, helper function, यहां पर हमें पास का ना है, name, so, simply, मैं से copy करूँगा, paste करूँगा, save करूँगा, browser पिचा कर रिलोट करूँगा, and this is our URL, so, यह थी, guys, हमारे पास कुछ, ऐसे helper functions of level, जो कि URL जनरेट करते हैं, and the syntax of their use, is little bit different, so, next video session में, guys, हम कुछ और concept के बारे में, discuss करेंगे, so, for this video session guys, thank you for watching, and have a great day,